हे गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल और टेस्टी सी कढ़ी की रेसिपी। तो कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बैटर तैयार किया है। उसमें मैंने चार चम्मच बेसन लिया है, हल्दी, मिर्ची और नमक। उसे मैंने थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। और जब बैटर हमारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा, उसके लम्स निकल जाएँगे, उसके बाद हम उसमें और पानी ऐड करेंगे। और साथ ही साथ ये मैंने लिया है एक कप दही, जिसे मैंने अच्छे से फेंट लिया था। और फटाफट से मैंने डाला है कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल, राई, ज़ीरा और साबुत लाल मिर्च और करी पत्ता। इन सबको अच्छे से चटकने तक हम फ्राई करेंगे। उसके बाद जो हमने बेसन का घोल बना के रखा था उसे डाल देंगे और साथ ही साथ में हम डाल देंगे इसमें दही। दही में हम थोड़ा सा पानी मिक्स करके डालेंगे ताकि हमारे जो बैटर की कंसिस्टेंसी है वो अच्छे से हो सके। और उसके बाद पकौड़े बनाने के लिए मैंने लिया हुआ है दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैं स्लाइस में कट कर लूँगी और साथ ही साथ में कढ़ी को भी साथ चलाते हुए जाऊँगी, क्योंकि इसे भी चलाना बहुत ज़रूरी है। जब तक इसमें उबाल ना जाए तब तक हमें इसे चलाते ही रहना है ताकि दही हमारा फटे नहीं। और दही आप नमक सबसे लास्ट में डालिएगा या जब कढ़ी आपकी खौलने लगे उसके बाद डालिएगा, जिससे कि आपका जो दही है या कढ़ी है फटेगी नहीं। तो पकौड़े बनाने के लिए मैंने प्याज को इस तरीके से स्लाइस में कट कर लिया। उसमें मैंने बेसन डाला हुआ है, नमक डाला हुआ है और कुछ मिक्स नहीं किया हुआ है। बेसन आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से इसमें रख सकते हैं और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर बेसन आपको कम लगे तो आप इसमें और बेसन ऐड कर सकते हैं। और कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लिया है और ये मैं इस तरीके से छोटे छोटे से पकौड़े बना लूँगी। और पकौड़ों को बना बना लूँगी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें बिना बेस, बिना प्याज का भी बना सकते हैं, जैसी भी आपको पसंद है, हर तरीके से बनती है, जैसा आपके घर में खाया जाए। और ये देखिए पकौड़े हमारे गोल्डन हो चुके हैं, फटाफट से हम इन्हें निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म ही हम इन्हें खोलते हुए जो कढ़ी का हमारा लिक्विड है हम उसमें इसे ऐड कर देंगे ताकि हमारे पकौड़े भी अच्छे से फूल जाएं और जो भी मसाले हैं वो अच्छे से इसमें अब्जॉर्ब हो जाएं। और एक चीज़ मैंने मसालों में बहुत ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं किए हैं, सिर्फ हल्दी पाउडर था, लाल मिर्च पाउडर था और थोड़ा सा गरम मसाला मैंने ऐड किया था। मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता देती हूँ। तो ये कढ़ी हमारी बनके एकदम रेडी है, इसका हम फाइनल तड़का देंगे। तो उसके लिए हम पैन में लेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल और मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे। उसमें डालेंगे एक चुटकी नमक, जीरा, साबुत लाल मिर्च और करी पत्ता। और लास्ट में गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद हम उसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। उसे हम कढ़ी में फैला देंगे और इसे हम सर्व कर लेंगे। ये हमारी कढ़ी बनके रेडी हो गई है। देखिए कितनी माउथ वाटरिंग लग रही है, डिलीशियस लग रही है। आप इसे चावल, पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। Thank you, thank you so much.